हेलो गाइस welcome back कैसे हो आप सभी लोग? और गाइस स्वागत है आप सब लोगों का Sunil Gamer की एक और न्यू वीडियो के अंदर। मुझे पता है गाइस आप लोग बिल्कुल भी अच्छे नहीं हो, क्योंकि यार फाइनली कल ही के दिन गाइस पबजी की एक ऐसी बैड न्यूज़ आई, एक ऐसी न्यूज़ आई जिसने सभी पबजी प्लेयर को हिला के रख दिया। सो गाइस फाइनली आप लोगों को पता होगा यार कि कल ही के दिन जो है पबजी के सर्वर जो है परमानेंटली इंडिया में बैन हो गए। मतलब पबजी के सर्वर अब इंडिया में वर्क कर ही नहीं रहे और पबजी मोबाइल अब आप लोग इंडिया में खेल भी नहीं सकते हो। मतलब पबजी पूरा टिकटॉक की तरह हो चुका है। आप पबजी को मतलब गेम में जा ही नहीं सकते हो। आप लोगों को पता होगा सर्वर जो है पबजी के ऑफ़ हो गए। और इसी चीज़ से यही पता चल रहा है यार कि पबजी इंडिया में परमानेंटली बैन हो गया है। अब पबजी अनबैन नहीं होगा। आप सब लोगों को ऐसा लगता है, लेकिन मेरे भाई ऐसा नहीं है। पबजी की अनबैन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। फाइनली PUBG mobile unban होने वाला है। मुझे पता है ये बात सुन के आप लोगों को थोड़ा अलग लग रहा होगा। कुछ लोग तो ये भी बोलेंगे कि भाई तो पागल वागल हो गया है कि पबजी के सर्वर बंद हो चुके हैं। पहले तो पबजी चलो चल भी रहा था, मतलब जिस टाइम पे पबजी बैन हुआ था उसके दो महीने तक लगातार गेम चल रहा था। प्ले स्टोर से एप्पल स्टोर से तो पबजी हट चुका था, लेकिन गेम चल रहा था। तो काफी सारे पबजी लवर और आप ही के मन में नहीं, मेरे मन में भी यही था यार कि होप थी, मतलब उम्मीद थी कि हाँ पबजी मोबाइल वापस आएगा, पबजी मोबाइल चल रहा है, मतलब पबजी मोबाइल वापस आएगा। लेकिन कल ही के दिन जब सर्वर बंद हो गए ना तो सभी लोगों ने यही सोच लिया यार कि पबजी अनबैन अब तो होगा ही नहीं, हंड्रेड परसेंट पबजी बैन हो ही गया इंडिया में, अब पबजी वापस नहीं आएगा। लेकिन गाइस यहीं से जो बैड न्यूज है ना, इसमें आपने एक गुड न्यूज नहीं देखी। हर गलत चीज में एक अच्छाई छुपी होती है और इसमें भी एक अच्छाई छुपी हुई है। सो फाइनली गाइस यहाँ पे जो है पबजी मोबाइल वापस से अनबैन होने वाला है। अब कैसे होगा अनबैन, इसकी मैं आपको प्रूफ भी बताऊंगा और मैं प्रूफ कर दूंगा कि हाँ इंडिया के अंदर बहुत ही जल्द पबजी जो है अनबैन होने वाला है। अब जिस जिस टाइम पे गाइस आप लोगों को पता होगा कि जिस टाइम पे पबजी मोबाइल जो है बैन हो गया था इंडिया में, प्ले स्टोर से एप्पल स्टोर से पबजी मोबाइल हट गया था, उसके बाद भी पबजी मोबाइल जो है चल रहा था, दो महीने तक लगातार चला था, आप लोगों को पता है। तो उस टाइम पे गाइस देखो पबजी मोबाइल बैन हुआ क्या था, सबसे पहले तो हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। पबजी मोबाइल इंडिया में इसलिए बैन हुआ था क्योंकि टेंसेंट कंपनी चाइना की थी, जो जिसकी हिस्सेदारी थी पबजी मोबाइल में, और इसीलिए जो है इंडियन गवर्नमेंट ने पबजी मोबाइल को यहाँ पे जो है बैन कर दिया था। तो जिस टाइम पे पबजी बैन हुआ इंडिया में, तो उसके बाद में जो है पबजी मोबाइल की कंपनी है, मतलब कि जो साउथ कोरिया फिर जो भी कंट्री की जो कंपनी है, उसने ये बोला कि भाई हम लोग जो है टेंसेंट को अलग कर देंगे, इंडिया के अंदर हम लोग वापस से रिलॉन्च करेंगे, टेंसेंट की कोई हिस्सेदारी नहीं रहेगी। लेकिन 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 यहाँ पे सोचने की बात ये थी, आप लोगों ने सोचा हो या नहीं सोचा, लेकिन मैं बहुत दिनों से ये सोच रहा था, पबजी मोबाइल में काफी न्यूज भी आ रही थी कि ये पबजी मोबाइल के अनबैन के प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, पबजी अनबैन होने वाला है, बहुत सारी ऐसी चीजें मार्केट में आ रही थी। लेकिन मैं सिर्फ ये सोच रहा था यार कि जब पबजी मोबाइल का पुराना एपीके, मतलब जो अभी हम लोग दो महीने से लगातार बैन होने के बाद भी पबजी खेल रहे थे, तो तो पुराना एपीके था, उसके सर्वर ऑन थे, और जो सर्वर वगैरह का जो सारा काम था ना वो था टेंसेंट कंपनी का। तो जब पबजी मोबाइल ये बोल रही है कि भाई हमने टेंसेंट को अलग कर दिया है, तो जो टेंसेंट के जो सर्वर है वो अभी तक वर्क क्यों कर रहे हैं? क्योंकि पुराने वाला जो आप पबजी खेल रहे थे, मतलब जो अभी ओपन नहीं हो रहा, जो पबजी खेल रहे थे कंटिन्यू ग्लोबल वर्जन खेलते आ रहे हो, उसके जो सर्वर थे वो टेंसेंट कंपनी के सर्वर थे। और सर्वर ऐसा नहीं है कि एक ही सेकंड में सर्वर चेंज हो गए, सर्वर चेंज करने में बहुत ज्यादा टाइम लगता है, बहुत वक्त लगता है, उसके बाद में गेम को पूरा बंद करना पड़ता है, फिर वापस से चालू करना पड़ता है, फिर जो है वापस से सर्वर कनेक्ट हो, हो पाते हैं। ओके, तो अभी मेरे मन में यही था, आपके मन में हो या नहीं हो, लेकिन मेरे को ये लग रहा था कि यार टेंसेंट कंपनी के सर्वर अभी तक वर्क कर रहे थे, पबजी मोबाइल अभी भी कुछ कर रहा है फिर नहीं कर रहा। लेकिन कल जब ये आप लोगों के लिए जो बैड न्यूज थी वो मेरे लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज थी। मुझे ये पता चल गया था यार कि फाइनली पबजी मोबाइल ने यहाँ पे जो है वर्किंग स्टार्ट कर दिया है अनबैन होने का इंडिया में। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं उसके बारे में मैं आप लोगों को जो है प्रूफ करता हूं। दो तीन दिन पहले मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो डाला था जिसके अंदर गाइस मैंने ये बताया था कि पबजी ने जो है एक जॉब निकाली है कि भाई इंडिया में क्या, इंडिया, इंडिया के लिए जो है कुछ ऐसे डेवलपर्स चाहिए, कुछ ऐसी टीम चाहिए उनको जो कि इंडियन सर्वर मैनेज कर सके पबजी मोबाइल के। अब इंडियन सर्वर, इंडियन सर्वर का मतलब यही है कि ये पबजी मोबाइल अपने इंडियन सर्वर जो है लॉन्च करने वाला है। अब इंडियन सर्वर का मतलब यह है कि जो सर्वर सिर्फ इंडिया में वर्क करेंगे, जो एपीके होगा, जो पबजी मोबाइल का जो एपीके होगा, जो गेम होगा वो सिर्फ इंडिया में काम करेगा और बाहर की कंट्रीज में जो है काम नहीं करेगा। उसके बारे में गाइस ओके। अब देखो जब मैंने ये मैं, मैं, मैंने आप लोगों को न्यूज दी थी तो भी फाइनली इस चीज से गाइस यही पता चलता है कि यहाँ पे जो है पबजी ऑनलाइन जो अभी मतलब कि सर्वर वगैरह जो ऑफ किए हैं वो इसलिए किए हैं क्योंकि पबजी मोबाइल यहाँ पे जो है वापस से फुल्ली अनबैन होने वाला है। अब यहाँ पे कुछ फेसबुक पे जो है पबजी ऑनलाइन एक आर्टिकल भी पोस्ट किया था जिसमें पबजी ऑनलाइन बोला था कि हम एक दूसरी कंपनी के साथ में कोलैब करने वाले हैं और सर्वर जो है रिलॉन्च हम लोग करने वाले हैं। और यहाँ पे काफी कुछ लीक्स निकल के आ रही है, बहुत बड़ी वेबसाइट्स और पबजी ऑनलाइन से भी कुछ ऐसे हिंट आ रहे हैं कि यहाँ पे जो है अगले महीने के दो तारीख को यहाँ पे जो है पबजी मोबाइल वापस से जो है वो अनबैन होने वाला है, नए सर्वर आने वाले हैं, इंडियन सर्वर वापस से जो है पबजी मोबाइल में आने वाले हैं। अब ये पूरा कंफर्म नहीं हूं, हाँ इसका ज्यादा टाइम भी लग सकता है, कम भी लग सकता है, वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ इतना पक्का पता है यार कि गाइस इंडिया के लिए वापस से पबजी मोबाइल की तैयारी हो चुकी है और बहुत जल्द आपको इंडियन पबजी मोबाइल जो है देखने को मिलने वाला है। क्योंकि जब तक यार ये सर्वर नहीं जाते ना तब तक ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि पबजी मोबाइल जो है वापस से आ पाएगा, लेकिन फाइनली जब ये सर्वर डाउन हो गए, सर्वर बंद हो गए, तो इस चीज से यही पता चल रहा है कि बहुत जल्द इंडियन पबजी मोबाइल यहाँ पे मार्केट में आने वाला है। अब वो कब तक आएगा वो मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ इंडिया के लिए जो सर्वर है वो शायद तक जो है अभी मतलब कि पूरा डेवलप हो चुके हैं, इसीलिए जो है कुछ हिंट्स आ रहे हैं कि भाई दो तारीख को जो है पबजी मोबाइल वापस से जो है इंडिया के अंदर अनबैन होने वाला है। फिर अब मैं ये नहीं कहता कि उसके लिए अलग से एपीके आएगा, इंडियन पबजी अलग अलग से आएगा, या फिर यही जो आपका ग्लोबल वाला जो पबजी है उसके लिए अलग से सर्वर आएंगे जो कि सिर्फ इंडिया में वर्क करेंगे, ऐसा कुछ हो सकता है। अब उसके बारे में पूरी तो डिटेल नहीं है, लेकिन गाइस आपको मतलब कि उदास होने की कोई जरूरत नहीं है, आप लोग बिल्कुल हैप्पी रहो, बिल्कुल खुश रहो, क्योंकि बहुत जल्दी आपका पबजी मोबाइल जो है आपको इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा। परमानेंटली बैन नहीं हुआ है मेरे भाई, पबजी मोबाइल इतनी बड़ी कंपनी है, काम चल रहा है और उसने टेंसेंट को भी अलग कर दिया है, अलग से खुद जो है सर्वर डेवलप कर रही है और बहुत जल्दी जो है आपको ये सब कुछ देखने को मिलेगा और वापस से हम लोग पबजी मोबाइल खेलेंगे। बस गाइस इतना मैं आपको ये बोलूंगा कि फटाफट से इस वाली वीडियो को लाइक करो, जितने भी लोग हैं सभी को शेयर करो, ताकि सभी लोगों के जो दिल में जो एक मतलब एक <laughs> डर बैठ गया था, एक वो सहम गए थे वो, तो वो गाइस अभी जो है हैप्पी के अंदर कन्वर्ट हो जाए। तो जितना हो सके वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, नीचे कमेंट करना, सब्सक्राइब करना Sunil Gamer को। मुझे instagram पे फॉलो कर देना, बहुत सारी वहाँ पे मैं डिटेल्स डालता रहता हूँ गाइस, बहुत मजे करते हैं। instagram का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और गाइस मुझे Loco भी फॉलो कर देना, Loco का भी लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and bye bye guys. और हाँ, Loco पे इसलिए फॉलो करता हूँ क्योंकि Loco पे मैं बहुत ज़्यादा जो है कस्टम रूम्स बनाता हूँ। अब तो कस्टम रूम बनाएंगे नहीं, लेकिन हाँ बहुत सारे गेम्स वगैरह हम लोग खेलते रहते हैं, तो Loco पे भी फॉलो कर देना। Thank you so much everyone.